Hello and welcome to Abashed Pursuit. I'm going to review the movie Manikarnika, the Queen of Jhansi. Kangana Ranaut की मच अवेटेड movie, जिसके बारे में काफ़ी ज़्यादा एंटिसिपेशन है ऑडियंस में। डायरेक्शन में जो डिफ़िकल्टी थी क्रिश और kangna के बीच में, and it is said that Kangana has directed much of the movie. ये movie रिलीज होने वाली थी सुपर 30 के साथ। सो जो रियल लाइफ कॉन्फ्लिक्ट है kangna और ऋतिक में, वो हो सकता था इस बार हम लोग को मूवीज़ में भी देखने को मिल जाता, super 30 versus Manikarnika, but fortunately unfortunately super 30 delay हो गई। सबसे पहले जो प्रॉब्लमेटिक चीज़ है उस पर बात करते हैं। First hour of the movie is bad. जब movie शुरू होती है और जिस तरीके से फर्स्ट आवर मूव होता है, बहुत कुछ ऐसा है जिसको और अच्छे तरीके से दिखाया जा सकता था। It was, you can see the bad direction there. First hour खत्म होने तक आप एक ऐसे पॉइंट पर होते हो, I was like I reach that point when I wanted to leave, I did not want to. बहुत ही क्रिंज करने वाले मोमेंट्स कुछ आएंगे। एक सॉन्ग है पहले आवर में जो सॉन्ग नहीं होना चाहिए movie में, पता नहीं क्यों डाला गया। जो जिस इमोशन को डिपिक्ट करने की कोशिश की गई थी वो बेटर तरीके से किया जा सकता था, जो कि नहीं किया गया इस movie में। और फर्स्ट आवर के बाद और जो जनता थी वो भी वो क्रिंज वाला फैक्टर आप पूरी ऑडियंस में देखते रहते हैं। सबको लग रहा था कि यार ये क्या दिखा रहे हैं। Only and me and my friend went for this movie. By the way, video courtesy, movie courtesy, video courtesy to my very dear friend Prasanna Gorai. We went for the movie and at that point I was almost contemplating to leave the movie first hour के बाद, but thanks to Prasanna we stayed for the movie. एक आइकॉनिक मोमेंट आएगा manikarnika रानी लक्ष्मीबाई के लाइफ में, जो कि पूरी कहानी को और पूरी स्टोरी टेलिंग को चेंज कर देगा। जो सीरियसनेस इस कहानी को चाहिए वो उस एक घंटे बाद कहानी बिल्कुल सीरियस, बहुत ही अलग तरीके के पेस, बहुत ही अलग तरीके की इंटेंसिटी आपको देखने मिलेगी। kangna एज रानी लक्ष्मीबाई, उनकी टेनासिटी, उनकी इंटेंसिटी, जिस तरीके से उन्होंने डायलॉग्स डिलीवर किए हैं, उनका एटीट्यूड बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। आपको बिल्कुल एक चिल्स आपको फील होंगे जब kangna Ranaut manikarnika बनके, रानी लक्ष्मीबाई बनके स्क्रीन पे अमेजिंग परफॉर्मेंस डिलीवर करेंगे। एक थंडरस अप्लॉज मिलना चाहिए kangna को पोर्ट्रे करने के लिए रानी लक्ष्मीबाई इतनी खूबसूरती से। Like to keep this movie without any spoiler. बहुत ही शानदार कास्टिंग हुई है। डैनी डेन्जोंगपा, अनिल जॉर्ज, अंकिता लोखंडे, भूषण खरबंदा, अतुल कुलकर्णी, काफ़ी ज़्यादा डायनामिक स्टार कास्ट को लेके काम किया गया है। Kudos to Mohammed Zeeshan, जिन्होंने एक बहुत ही अच्छा कैरेक्टर को बखूबी प्ले किया है। आपको जो इमोशंस इमोट होने चाहिए ऑडियंस के द्वारा उस कैरेक्टर के लिए, वो बिल्कुल वो movie देखते देखते वो फीलिंग्स, वो इमोशंस ज़रूर डेवलप होंगे। ये कैरेक्टर एक्टर्स का बहुत मुझे सही लगता है, उन्हें रोल मिलता है, वो चुपचाप अपना परफॉर्मेंस दे देते हैं और ना बिल्कुल एडवर्टाइज नहीं करते कि मैं इस फिल्म में हूँ, मेरा कोई रोल है, मेरा कोई पिविटल रोल है। और अचानक से जब movie आती है, ऑडियंस movie देखते रहती है, उन्हें अचानक से वो कैरेक्टर दिखता है और वो कमाल का काम करके निकल जाते हैं। बहुत ही खूबसूरत फंडा है ये कैरेक्टर एक्टर्स का। उन्हें बड़े से बड़े movie में आराम से एक अच्छा सा रोल मिल जाता है, वो मचा देते हैं। मोहम्मद जीशान ने वही किया है अपने इस कैरेक्टर के साथ। Fantastic music by Shankar Ehsaan Loy. Vijay Bhava और भारत, ये दोनों गाने बहुत ही ज़्यादा इंस्पायरिंग, बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटिंग हैं। जो टाइमिंग है इस movie की, रिपब्लिक डे वाला वीकेंड, बहुत ही परफेक्ट टाइम पे इस movie को रिलीज कर दिया गया। We should be grateful to the martyrs, to the soldiers, to the freedom fighters who have done so much for our country and are continuing to do so. It is a beautiful reminder that how much pain and how much travesty people have gone through, legends have gone through, the real heroes of this country have gone through, so that today we have an independent India. Only problem with this movie is the first hour. First hour को subtly play कर देते तो ये movie iconic हो जाती। Fantastic work. I would give it a very strong 3 out of 5. Great movie with acceptable CGI, acceptable graphics, and in short, every Indian should just at least once watch Manikarnika. It is worth the watch. Something exciting coming up for you guys. Stay tuned. See you guys very, very soon.